आपने कभी ना कभी लाइट एनर्जी के बल्ब के फॉर्म में ये नाम सुना होगा एलईडी, जिसका फुल फॉर्म होता है लाइट एमिटिंग डायोड। तो ये एक Semiconductor Device है जो कि पी टाइप की चिप और एन टाइप की चिप को एक दूसरे के साथ इस्तेमाल करके बनाया जाता है। इसका जो बेसिक Principle है वो क्या है, वो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एनर्जी को लाइट एनर्जी में टर्न करना है। तो कुछ इसी तरह से हम इस लेक्चर में एलईडी के ऊपर डिटेल डिस्कशंस करने वाले हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हम यहाँ पे Semiconductor Device के कई सारे कंपोनेंट में से एक कंपोनेंट या फिर यूँ कहिए एक डिवाइस के बारे में बात करने वाले हैं, जो डिवाइस है एलईडी। तो एलईडी यहाँ पे टोटल चार अलग-अलग बातों में डिवाइड होने वाला है। पहले हम बात करेंगे एलईडी के Principle के बारे में, फिर हम बात करेंगे एलईडी की कंस्ट्रक्शन के बारे में, फिर हम बात करेंगे इस एलईडी के वर्किंग मैकेनिज्म के बारे में, और बाद में हम बात करेंगे इसके एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस और एप्लीकेशन के बारे में। तो ये पूरा का पूरा टॉपिक यहाँ पे दो अलग-अलग वीडियो सेक्शंस में डिवाइड होने वाला है। तो इस वीडियो सेक्शन में हम बात करने वाले हैं एलईडी के Principle और कंस्ट्रक्शन के बारे में, और दूसरे वीडियो में हम बात करने वाले हैं एलईडी के वर्किंग और इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में, और एप्लीकेशन के ऊपर मैं एक तीसरा वीडियो आपके बर-, आपको बना के देने वाला हूँ। तो यहाँ पे इस पहले वीडियो में हम बात करेंगे Principle और कंस्ट्रक्शन के बारे में। दूसरे और तीसरे वीडियो की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो जैसे ही आप इन तीन वीडियोस को देखते हैं तो आपको एलईडी का पूरा का पूरा कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो में इस एलईडी के Principle और कंस्ट्रक्शन के बारे में। तो चलिए यहाँ पे पहले बात करते हैं एलईडी के Principle के बारे में। तो Principle क्या है, देखिए, एन एलईडी मतलब कि एलईडी एक शॉर्ट फॉर्म है जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, लाइट एमिटिंग डायोड। तो यहाँ पे हम एलईडी के Principle के बारे में बात करने वाले हैं, लेकिन इनसे पहले हमें एलईडी का फुल फॉर्म याद रखना चाहिए, जो कि क्या होता है, light emitting diode. An LED emits narrow bandwidth of visible, usually red, orange, yellow और ग्रीन, और invisible, specifically infrared light when it internal diode junction is stimulated by a forward electric current or voltage. तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट दिया गया है, या फिर यूँ कहिए कि एक Principle का बेस्ट आंसर दिया गया है। वो क्या है कि एलईडी एक ऐसा कंपोनेंट है या फिर एक ऐसा डिवाइस है जो कि यहाँ पे एक नैरो बैंडविड्थ की रेडिएशंस को ये क्या करता है, एमिट करता है। देखिए एमिशन का मतलब क्या होता है कि ये अपने अंदर से कुछ इस टाइप के रेडिएशन को जनरेट करता है। तो जब कोई डिवाइस या फिर जब कोई कंपोनेंट अपने अंदर से कोई रेडिएशन को एमिट करता है, मतलब कि जनरेट करता है और प्रोड्यूस करता है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, एमिशन बोलते हैं। और जैसे कि यहाँ पे वर्ड दिया गया है नैरो बैंडविड्थ, तो देखिए बैंडविड्थ का मतलब क्या है? बैंडविड्थ का मतलब डायरेक्टली वेवलेंथ या तो यूँ कहिए फ्रीक्वेंसी के साथ है। मतलब कि एक मिनिमम वेवलेंथ से लेकर एक मैक्सिमम वेवलेंथ के बीच में जो कोई भी वेवलेंथ एडेड होती है उन सभी वेवलेंथ के फॉर्म में ये क्या देता है, एमिशन देता है। तो जैसे कि हम अभी तक कई सारे एग्जाम्पल्स में ये बोल के आते हैं कि विजिबल रेडिएशन का मतलब ये होता है कि ये अराउंड 4000 एंगस्ट्रोम टू 8000 एंगस्ट्रोम, ये यहाँ तक ये जो पूरी की पूरी वेवलेंथ है ना, इस वेवलेंथ को ये क्या करता है, कंसिस्ट करता है। तो इसे इस पूरे के पूरे बेल्ट को या फिर यूँ कहिए इस बैंडविड्थ को हम क्या बोलते हैं, विजिबल रेंज कंसीडर करते हैं। तो इसी विजिबल रेंज में हमारे ये सभी कलर्स आते हैं, जो क्या है, रेड कलर है, ऑरेंज कलर है, येलो कलर है और ग्रीन कलर है। और दूसरी बात कि यहाँ पे दो अलग-अलग बात है। देखिए यहाँ पे एक वर्ड क्या है विजिबल और दूसरा वर्ड क्या है इनविजिबल। तो विजिबल से हमारा मतलब क्या है, विजिबल से मतलब ये होता है कि ये जो हमारी ह्यूमन आईज है ना, ये ह्यूमन आईज हम यहाँ पे चार हजार एंगस्ट्रोम से लेकर आठ हजार एंगस्ट्रोम, मतलब कि फोर थाउजेंड एंगस्ट्रोम से लेकर एट थाउजेंड एंगस्ट्रोम तक की ये जो पूरी की पूरी वेवलेंथ है ना, इस वेवलेंथ को हमारी ह्यूमन आई सेंसिटिवली सेंसिबल है, मतलब कि उसे देख सकती है, जिसकी वजह से हमने इस पूरे के पूरे बैंड को क्या बोला है, विजिबल रेंज का बैंड बोला है। जबकि इनसे कम की रेडिएशन की वेवलेंथ और इनसे ज़्यादा रेडिएशन में जो वेवलेंथ आती है उन सभी वेवलेंथ को ये हमारी ह्यूमन आई देख नहीं सकती है, जिसकी वजह से हमने इसे क्या बोला है, इनविजिबल बोला है। तो कुछ इसी तरह से हम यहाँ पे एलईडी की जब बात करते हैं तो एलईडी में दो टर्म्स आती है कि जैसे हम यहाँ पे एलईडीज की बात करते हैं तो एलईडी दो टाइप के रेडिएशन को ये क्या कर सकती है, एमिट कर सकती है। तो वो रेडिएशन या तो विजिबल हो सकता है या तो इनविजिबल हो सकता है। तो अगर ये रेडिएशन विजिबल है तो विजिबल रेडिएशन में कौन-कौन से कलर एमिट हो सकते हैं, तो ये कलर है रेड, ऑरेंज, येलो, ग्रीन और कई बार ये ब्लू भी मिल सकते हैं। तो ये सभी कलर्स किस तरह से प्रोड्यूस होते हैं ये बात हम आगे करने वाले हैं कंस्ट्रक्शन के वक्त कि अगर मुझे अलग-अलग कलर चाहिए तो मुझे क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे आपको ये बात याद रखनी है कि एलईडी दो टाइप की अलग-अलग बैंडविड्थ को ये क्या कर सकती है, एमिट कर सकती है। एक तो है इसकी विजिबल रेंज जो कि कलर कंसिस्ट करती है रेड, ऑरेंज, येलो और ग्रीन, और दूसरी कौन सी है, इनविजिबल रेंज। तो इनविजिबल रेंज में ये इंफ्रारेड लाइट को क्या करती है, एमिट कर सकती है। लेकिन ये एमिशन किस वक्त में होता है, मतलब कि वो कौन सी ऐसी प्रोसीजर है या फिर यूँ कहिए कि वो कौन सी ऐसी फिजिकल एजेंसी है कि जिसकी वजह से ये एमिशन पॉसिबल होता है। तो वो फिजिकल एजेंसी में है internal diode junction is stimulated by a forward electric current. मतलब कि ये एलईडी है ना, इसके फुल फॉर्म में देखिए यहाँ पे आपको एक वर्ड मिलता है डायोड। मतलब कि ये जो डायोड है ना, तो डायोड में आपको क्या करना है, एक इलेक्ट्रिकल करंट या तो वोल्टेज प्रोवाइड करना है कि वो वोल्टेज इस पूरे के पूरे एलईडी को क्या प्रोवाइड करता है, मतलब कि इस डायोड को फॉरवर्ड बायस प्रोवाइड करता है। तो फॉरवर्ड बायस से मतलब क्या होता है कि जब आप किसी डायोड के पॉजिटिव और नेगेटिव जंक्शन को पहले तो आइडेंटिफाई करते हैं और बाद में जब इसे बैटरी के साथ कनेक्ट करते हैं तो आपको ये मेंटेन करना होता है कि negative terminal of the diode should be connected with negative terminal of battery and also the positive terminal of diode should be connected with positive terminal of battery. In this way we will get the forward bias connection. मतलब कि कुछ इसी तरह से हम यहाँ पे इस डायोड के साथ जब बैटरी को कनेक्ट करते हैं तो हमें क्या मिलता है, फॉरवर्ड बायस कनेक्शन मिलता है। तो कुछ इसी तरह से जब हमने एलईडी को एक डायोड बोला है तो इसका जाहिर सा मतलब ये है कि इसके पास एक पॉजिटिव टर्मिनल होगा और एक नेगेटिव टर्मिनल होगा, तो जिसकी वजह से ये यहाँ पे पोलैरिटी को कंसिस्ट करता है। और जब ये पोलैरिटी को कंसिस्ट करता है और ऐसी पोलैरिटी को कंसिस्ट करने वाले एक इक्विपमेंट या फिर एक कंपोनेंट को जब हम बैटरी के साथ कनेक्ट करते हैं तो हमें यहाँ पे फॉरवर्ड और रिवर्स बायस की कंडीशन को मेंटेन करना पड़ता है, माइंड करना पड़ता है। तो यहाँ पे एलईडी तभी वर्क कर सकती है जब हम इसे किस तरह से कनेक्शन में लेते हैं, फॉरवर्ड बायस के कनेक्शन में लेते हैं तब। तो इसका बेसिक Principle क्या बन के आता है, electrical energy is turned out into light energy. मतलब कि हमने बात यहाँ पे क्या की, हमें यहाँ पे इस इंटरनल डायोड के जंक्शन को फॉरवर्ड इलेक्ट्रिक करंट या तो वोल्टेज प्रोवाइड करना है, जिसके कारण ये क्या करता है, लाइट एमिटिंग, मतलब कि ये लाइट को एमिट करता है। देखिए यहाँ पे एमिट की बात की गई, किसे एमिट करता है, विजिबल रेडिएशंस को, जो कि रेड, ऑरेंज, येलो और ग्रीन या फिर ब्लू कलर के होते हैं। तो जाहिर सा मतलब ये है कि जब हम इलेक्ट्रिक करंट या तो वोल्टेज प्रोवाइड करते हैं तो ये आपका स्पेशल टाइप का डायोड यहाँ पे विजिबल रेडिएशन के फॉर्म में या तो इनविजिबल मतलब कि इंफ्रारेड रेडिएशन के फॉर्म में ये एनर्जी को क्या करता है, टर्न आउट करता है। क्या था, LED converts electrical energy into light energy and its efficiency is 10 to 50 times greater than of a simple tungsten lamp and have very fast response time 0.1 microsecond. मतलब कि ये जो आपकी एलईडी है ना, ये एलईडी असल में यहाँ पे टंगस्टन लैम्प के कंपैरिजन में जो इसका रिस्पॉन्स टाइम है वो रिस्पॉन्स टाइम यहाँ पे 10 टू 50 टाइम्स क्या होता है, ग्रेटर होता है। मतलब कि जब आप इसे पावर सप्लाई देते हैं तो ये पावर सप्लाई के कारण एलईडी अपनी 100% एफिशिएंसी के साथ बहुत ही कम वक्त में क्या करने लगती है, ग्लो करने लगती है। और जैसे कि हम कई बार देखते हैं कि ये जो हमारे घर में कई बार ये येलो कलर का टंगस्टन लैंप होता है जो कि बहुत ही ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी को कंज्यूम करता है, जिसके कारण हमारा इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी ज़्यादा आता है, क्योंकि वहाँ पे थर्म आयोनिक एमिशन होता है कि ये जो टंगस्टन का फिलामेंट होता है ना, वो हाई टेंशन या फिर हाई वोल्ट के कारण हीट को कंज्यूम करता है और उस हीट के कारण ये पूरा का पूरा जो लैंप है वो क्या होता है, ग्लो होता है। तो कुछ इसी रीजंस की वजह से ये टंगस्टन लैंप ज़्यादातर एनर्जी को हीट एनर्जी के फॉर्म में क्या कर देता है, लॉस कर देता है और कम से कम परसेंटेज में हमें यहाँ पे विजिबल लाइट मिलती है। और इसके कारण हमें कई बार देखने को मिलता है कि जब अपने एक रूम में वो येलो कलर का टंगस्टन लैंप ग्लो होता है तो वो टंगस्टन लैंप पूरी की पूरी रूम में हीट एनर्जी को क्या कर देता है, बहुत ही ज़्यादा लेवल पर ले जाता है, जिसके कारण आपको वहाँ पे गर्म महसूस होती है। तो ये रीज़न ये है कि वो टंगस्टन फिलामेंट पूरी की पूरी लाइट एनर्जी को ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यूज़ में हीट एनर्जी में टर्न आउट करता है और कम से कम परसेंटेज में वो इसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी को लाइट एनर्जी में टर्न आउट करता है। तो ये एक ड्रॉबैक था कि इसमें टंगस्टन फिलामेंट के लैंप में, जो यहाँ पे एलईडी में आपको देखने को नहीं मिलता है। एलईडी कम से कम पावर के साथ वर्क करती है, लेकिन फिर भी ज़्यादा से ज़्यादा ल्यूमिनेंस हमें प्रोवाइड करती है। और दूसरी बात कि इसका जो वर्क, अ, रिस्पॉन्स टाइम है ना, वो भी क्या है, बहुत ही फास्ट रिस्पॉन्स टाइम है। तो वो कितना फास्ट है देखिए, 0.1 माइक्रोसेकेंड, मतलब कि इतने वक्त में ये 100% इसकी जो मैक्सिमम कैपेबिलिटी है उस मैक्सिमम कैपेबिलिटी तक, या फिर यूँ कहिए उस मैक्सिमम एफिशिएंसी तक ये क्या करने लगता है, ग्लो करने लगता है। मतलब कि इसका वर्किंग टाइम भी फास्ट है और इसका रिस्पॉन्स टाइम भी क्या है, फास्ट है। तो ये है एलईडी का एक इंपॉर्टेंट एडवांटेज जो यहाँ पे हमने Principle के साथ साथ देखा। तो चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं Construction of LED के बारे में। देखिए, LEDs are not made from silicon और germanium because in silicon and germanium diode most of the electrons give up their energy in the form of heat. अब देखिए यही स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पे Construction of LED के लिए बहुत ही की टर्म है। अब देखिए एलईडी के बारे में हमने यहाँ पे क्या बोला कि LEDs कभी भी ऑर्डिनरी डायोड की तरह से सिलिकॉन और जर्मेनियम जैसे बेसिक मटेरियल से नहीं बनाई जा सकती है, जिसका रीज़न यहाँ पे ये दिया गया है कि जब हम किसी एलईडी को अगर सिलिकॉन और जर्मेनियम जैसे मटेरियल्स को यूज़ करके बनाने की कोशिश करते हैं तो हमें रिजल्ट क्या मिलता है। तो यहाँ पे ये जो मोस्ट ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स, मतलब कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स की मोस्ट ऑफ जो एनर्जी होती है ना, वो एनर्जी आपको यहाँ पे हीट के फॉर्म में मिलती है। तो ये हीट क्या है? हीट आपके लिए वही इंफ्रारेड रेडिएशन है जो कि हमने आगे इस पूरी की पूरी एलईडी के Principle के वक्त हमने देखा था कि एलईडी यहाँ पे दो टाइप के रेडिएशंस को एमिट कर सकती है। एक तो वो विजिबल हो सकता है, तो दूसरा वो कौन सा हो सकता है, इनविजिबल हो सकता है। तो वो जो इनविजिबल रेडिएशन है ना, वो असल में आपका इंफ्रारेड रेडिएशन है और वही इंफ्रारेड रेडिएशन असल में हीट एनर्जी है, क्योंकि इंफ्रारेड रेडिएशन असल में हीट एनर्जी का ही एक दूसरा नाम है। तो यहाँ पे अगर हम अपने एलईडी को बनाने के लिए सिलिकॉन और जर्मेनियम जैसे बेसिक मटेरियल का अगर हम इस्तेमाल करते हैं, तो ये सिलिकॉन और जर्मेनियम के अंदर जब इलेक्ट्रॉन और होल्स का रिकॉम्बिनेशन होता है और एलईडी का ये जो पूरा का पूरा वर्किंग मैकेनिज्म है वो वहाँ पे जब डेवलप होता है, तो वहाँ पे जो एनर्जी का चेंज होता है दो अलग-अलग बैंड्स के बीच में या फिर दो अलग-अलग एनर्जी लेवल्स के बीच में, वो किसकी रेंज में आता है? वो यहाँ पे इनविजिबल एनर्जी की पूरी की पूरी इंफ्रारेड रेडिएशन की रेंज में आता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, हीट एनर्जी, जिसके कारण हम यहाँ पे सिलिकॉन और जर्मेनियम का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। और एक दूसरी बात मैं आपको एडिटिवली बताना चाहता हूँ कि हम यहाँ पे पीएन जंक्शन डायोड को अच्छी तरह से जानते हैं। जो ऑर्डिनरी हमारा पीएन जंक्शन डायोड है, जो कि आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलता है, ब्लैक कलर का सिलेंडर होता है, दोनों साइड में टर्मिनल्स होते हैं और एक साइड में सिल्वर कलर की कुछ इस टाइप की रिंग होती है। और ये जो सिल्वर कलर की रिंग होती है ना, वो यहाँ पे क्या इंडिकेट करती है, नेगेटिव टर्मिनल को, और दूसरी क्या होती है, पॉजिटिव टर्मिनल। तो आपको मैं बताना ये चाहता हूँ कि ये आपका ऑर्डिनरी डायोड भी सिलिकॉन और जर्मेनियम जैसे मटेरियल से बनता है, तो वहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन और होल का कॉम्बिनेशन और कुछ इस टाइप की प्रोसीजर होती है जब डायोड फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट होता है, तो उस वक्त भी वही डायोड भी रेडिएशन को एमिट करता है, लेकिन वो रेडिएशन इनविजिबल होते हैं, मतलब कि वो इंफ्रारेड होते हैं, जिसके कारण वो हमें वहाँ पे ल्यूमिनेंस नहीं देते हैं, मतलब कि हमें वो लाइट एनर्जी नहीं दे सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो इस्तेमाल होने वाला रेडिएशन है, सॉरी जो मटेरियल है वो क्या है, सिलिकॉन और जर्मेनियम, जिसके कारण वहाँ पे जो रेडिएशन एमिट होता है वो रेडिएशन क्या होता है, वो होता है इनविजिबल इंफ्रारेड रेडिएशन, जिसके कारण आपने कई बार उस डायोड को अगर टच करके महसूस किया होगा तो आपको वो डायोड थोड़ा सा वार्म हुआ पसंद आया होगा, मतलब कि वो गर्म हो जाता है। तो मतलब ये है कि वो हीट एनर्जी के कारण वो डायोड क्या हो जाता है, गर्म हो जाता है। तो वो गर्म इसीलिए होता है क्योंकि वो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन और होल के रिकॉम्बिनेशन के वक्त वो क्या प्रोड्यूस करता है, हीट एनर्जी को प्रोड्यूस करता है। लेकिन हीट एनर्जी को हम देख नहीं सकते हैं, जिसके कारण वो डायोड एलईडी की तरह काम नहीं कर सकता है। वरना कंस्ट्रक्शन में एलईडी और डायोड में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं होता है। जो फर्क होता है वो क्या होता है, स्पेशली अबाउट मटेरियल। तो हमें यहाँ पे Construction of LED में जो बात बेसिक करनी है वो क्या है कि एलईडी को अगर आप डायोड से अलग तरह से बनाना चाहते हैं और अलग तरह से इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे स्पेसिफिक मटेरियल्स को इस्तेमाल करने पड़ेंगे। देखिए आगे क्या दे रखा है, however gallium arsenide G A A S, ये यहाँ पे एक मटेरियल है। गैलियम और आर्सेनिक दोनों अलग-अलग एलिमेंट्स को एक दूसरे के साथ स्पेशल प्रपोर्शन में लेकर बनाया जाता है। इसका नाम क्या है, गैलियम आर्सेनाइड, जिसे आप यहाँ पे सिग्निफिकेंस के फॉर्म में जी ए और ए एस के फॉर्म में लिख सकते हैं। दूसरा मटेरियल क्या है, gallium arsenide phosphide G A A S P, ये भी एक मटेरियल है जिसमें गैलियम, आर्सेनिक और फॉस्फोरस इन तीनों मटेरियल्स को एक दूसरे के साथ अलग-अलग प्रपोजन्स में लिया जाता है, जिसके कारण ये क्या बनता है, गैलियम आर्सेनाइड फॉस्फाइड। फिर तीसरा मटेरियल देखिए, गैलियम फॉस्फाइड जी ए पी, तो उसमें क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं, एक गैलियम होता है और दूसरा एलिमेंट होता है फॉस्फोरस। तो ये तीन अलग-अलग मटेरियल्स आपके सामने हैं। पहला मटेरियल क्या था, गैलियम आर्सेनाइड जी ए ए एस। दूसरा मटेरियल क्या है, gallium arsenide phosphide G A A S P. और तीसरा मटेरियल क्या है, गैलियम फॉस्फाइड जी ए पी। तो ये तीन अलग-अलग मटेरियल है जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एलईडी को बनाने के लिए। तो दूसरी बार मैं आपको बोल देता हूं कि जो हमारा ऑर्डिनरी डायोड होता है, पीएन जंक्शन डायोड, कुछ इसी टाइप का मैकेनिज्म एलईडी में भी आपको देखने को मिलता है। लेकिन जो डायोड है, ऑर्डिनरी पर्पस का डायोड, वो यहाँ पे सिलिकॉन और जर्मेनियम से बनाया जाता है, जबकि हमारी एलईडी एक स्पेशल पर्पस डायोड होने के कारण यहाँ पे एक स्पेसिफिक वेवलेंथ को प्रोड्यूस करवाने के लिए ऐसे मटेरियल्स इस्तेमाल होते हैं जो मटेरियल यहाँ पे अपने कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड के बीच में कुछ इस तरह से एनर्जी के गैप को यहाँ पे रिफॉर्म करते हैं, जिसके कारण जो वेवलेंथ प्रोड्यूस होती है वो वेवलेंथ क्या होती है, विजिबल रेंज में होती है। तो कुछ इस टाइप के पूरे के पूरे बैंड को प्रिपेयर करने के लिए जो मटेरियल चाहिए वो मटेरियल क्या है, gallium arsenide, gallium arsenide phosphide और गैलियम फॉस्फाइड। ये सभी क्या है, Semiconductor मटेरियल है। The electrons give up their energy by emitting photons. तो ये जो फोटॉन्स है, तो इनमें वर्ड आया फोटॉन्स। तो ये वर्ड आपने आइंस्टाइन की थियोरीज में देखा होगा कि कई बार हम लाइट को दो अलग-अलग नेचर्स में डिफाइन करते हैं। एक नेचर को हम बोलते हैं वेव नेचर और दूसरी नेचर को हम बोलते हैं पार्टिकल नेचर। तो यहाँ पे वेव नेचर और पार्टिकल नेचर में जब हम डिफरेंस लेना चाहते हैं या फिर अलग-अलग तरह से एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो पार्टिकल के वक्त हम यहाँ पे स्पेशल वर्ड यूज करते हैं जिसे हम बोलते हैं फोटॉन्स। मतलब कि वो एनर्जी के क्वांटाज है जिसके कारण ये लाइट एनर्जी की रेडिएशन के फॉर्म में आते हैं। मतलब कि जो वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी यहाँ पे विजिबल रेंज में लाइट एनर्जी के होती है, वही वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी यहाँ पे फोटॉन्स के पास होती है जब वो एक डिस्टेंस से दूसरे डिस्टेंस तक क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं। तो यहाँ पे ये जो पूरा का पूरा एलईडी का मैकेनिज्म है ना, लाइट को एमिट करने का, वो मैकेनिज्म यहाँ पे फोटोन की डेफिनेशन के साथ क्या होता है, कंक्लूड होता है। सो यहाँ पे हमने ये बात की कि अगर हम ऐसे डायोड को बनाने के लिए gallium arsenide, gallium arsenide phosphide, gallium phosphide कुछ इस टाइप के सेमीकंडक्टर मटेरियल को अगर इस्तेमाल करते हैं तो हमें जो एनर्जी मिलती है वो एनर्जी यहाँ पे फोटॉन्स के फॉर्म में एमिशन में मिलती है। तो ये है इसका बेसिक कंस्ट्रक्शन कि हमें यहाँ पे सिलिकॉन और जर्मेनियम जैसे बेसिक मटेरियल की बजाय क्या यूज करना है, gallium arsenide, gallium arsenide phosphide और गैलियम फॉस्फाइड जो कि सेमीकंडक्टर मटेरियल है, और हमें यहाँ पे फोटॉन्स का एमिशन करके देते हैं। फिर देखिए, N, N type layer is grown on the substrate and a P type deposited on it by diffusion. तो यहाँ पे क्या होता है कि पहले सबस्ट्रेट के ऊपर यहाँ पे एन लेयर को क्या किया जाता है, ग्रो किया जाता है, और बाद में जब एन लेयर ग्रो हो जाता है तो इसके ऊपर हम क्या करते हैं, पी लेयर को डिपॉजिट करते हैं। किस तरह से डिपॉजिट करते हैं, तो यहाँ पे डिफ्यूजन की प्रोसेस के साथ हम इसे डिपॉजिट करते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपके पास तीन अलग-अलग टर्म्स है, एक तो सबस्ट्रेट, दूसरा एक डिपोजिशन और तीसरा है डिफ्यूजन। तो देखिए सबस्ट्रेट क्या होता है, सबस्ट्रेट से मतलब ये होता है कि हमें यहाँ पे एक प्लेन सरफेस लेनी पड़ती है, तो इस प्लेन सरफेस को हम क्या बोलेंगे, सबस्ट्रेट बोलेंगे। इस प्लेन सरफेस के ऊपर हम यहाँ पे एन टाइप के लेयर को क्या करेंगे, ग्रो करेंगे। ग्रो करने से मतलब क्या है कि हम यहाँ पे ये जो पूरा का पूरा मटेरियल है ना, इसमें जो रिक्वायर्ड एन टाइप की इंप्योरिटी होती है, इस इंप्योरिटी को हम इसके अंदर क्या करते हैं, ऐड करते हैं, जिसके कारण ये सबस्ट्रेट एन टाइप का मटेरियल बन जाता है। बाद में हम इस एन टाइप के लेयर के ऊपर क्या करते हैं, जब ये एन टाइप का लेयर बन जाता है तो इसके ऊपर हम डिफ्यूजन की प्रोसेस से, मतलब कि हम यहाँ पे पी टाइप की इंप्योरिटी को ऐड करते हुए इसके ऊपर पी टाइप के लेयर को क्या करते हैं, डिपॉजिट करते हैं। तो कुछ इस तरह से बेसिक, मतलब कि बॉटम लेयर में क्या आएगा, एन टाइप का मटेरियल, या फिर यू कहिए एन टाइप का लेयर प्रोड्यूस होगा।
फिर इसके ऊपर पी टाइप का लेयर प्रोड्यूस होगा। तो जिसके कारण यहाँ पे एन और पी दोनों अलग-अलग टाइप के लेयर, क्योंकि Semiconductor मटेरियल में हम जानते हैं कि एक एन टाइप का मटेरियल जो कि अलग-अलग मटेरियल से यूज करके एक लेयर बनाया जाता है, दूसरा होना चाहिए पी टाइप का मटेरियल जो कि अलग-अलग मटेरियल को इस्तेमाल करके एक लेयर बनाया जाता है। देखिए मैं दो बार मटेरियल मटेरियल वर्ड यूज कर रहा हूँ, क्योंकि एन टाइप का लेयर बनाने के लिए भी हम यहाँ पे दो या तीन अलग-अलग मटेरियल्स इस्तेमाल कर सकते हैं। पी टाइप का लेयर बनाने के लिए भी हम यहाँ पे अलग-अलग मटेरियल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे रिक्वायर्ड अलग-अलग मटेरियल्स को इस्तेमाल करते हैं, जिसके कारण हमें यहाँ पे पी टाइप का लेयर और एन टाइप का लेयर मिल जाता है। तो इस पी टाइप के लेयर और एन टाइप के लेयर को हम बनाकर क्या करते हैं, एक दूसरे को टच में रखते हैं, जिसके कारण आपको डायोड में जैसे पी एन जंक्शन देखने को मिलता है, कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे एक पूरा का पूरा डिजायर कंस्ट्रक्शन मिल जाए। Since carrier recombination takes place in the P region, it is kept at the top. मतलब कि यहाँ पे आपके पास देखिए कैरियर रिकॉम्बिनेशन, मतलब कि एक लेयर के अंदर नेगेटिव इंप्योरिटीज के फॉर्म में अलग-अलग चार्जेस है, दूसरे लेयर में पॉजिटिव इंप्योरिटीज के फॉर्म में अलग-अलग चार्जेस है। जब इन दोनों को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड होती है तो क्या होता है, ये जो आपके दोनों अलग-अलग, मतलब कि एक में क्या है नेगेटिव चार्जेस है, दूसरे में क्या है पॉजिटिव चार्जेस है। तो जब इसे इलेक्ट्रिकल सप्लाई प्रोवाइड होता है तो ये जो नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों अलग-अलग चार्जेस है ना, वो एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, रिकॉम्बिनेशन होते हैं, मतलब कि एक दूसरे के साथ कंबाइन हो जाते हैं। और जैसे ही ये एक दूसरे के साथ कंबाइन होते हैं तो इसके कारण ये क्या करते हैं, एनर्जी को प्रोड्यूस करते हैं। तो ये रिकॉम्बिनेशन की वजह से हमें यहाँ पे एक एनर्जी का प्रोडक्शन मिलता है, जो एनर्जी यहाँ पे क्या होती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी के फॉर्म में होती है। और ये एनर्जी यहाँ पे टॉप में आ जाती है। टॉप से मतलब क्या है कि ये पूरे के पूरे लेयर में से बाहर आ जाती है, जिसके कारण ये आपको बाहर के क्राइटेरिया में, बाहर के एटमॉस्फेयर में विजिबल के फॉर्म में नजर आती है। तो ये क्या हुआ कि पहले हमने दो अलग-अलग लेयर्स को यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया और बाद में ये दोनों लेयर में जब हमने इलेक्ट्रिकल सप्लाई प्रोवाइड किया तो दोनों के अलग-अलग कैरियर्स पॉजिटिव और नेगेटिव एक दूसरे के साथ क्या हो गए, रिकम्बाइन हो गए, जिसके कारण आपको यहाँ पे बाहर आता हुआ रेडिएशन नजर आता है। तो देखिए यहाँ पे भी क्या है, आपका ये बैटरी का सप्लाई है जिसमें ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये क्या है, नेगेटिव टर्मिनल। तो ये पॉजिटिव टर्मिनल आपके इस एक टाइप चिप के साथ कनेक्टेड है, ये आपका नेगेटिव टर्मिनल दूसरी टाइप के चिप के साथ क्या है, कनेक्टेड है। और जैसे कि हमने Principle में बोला था कि एलईडी को अगर आप वर्क करवाना चाहते हैं तो वो एलईडी फॉरवर्ड बायस में कनेक्टेड होनी चाहिए। मतलब कि बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल आपके एलईडी में जो दो अलग-अलग लेयर है उन लेयर में से ये पॉजिटिव टर्मिनल पॉजिटिव लेयर के साथ कनेक्ट होना चाहिए और ये नेगेटिव टर्मिनल आपके नेगेटिव टाइप के लेयर के साथ क्या होना चाहिए, कनेक्ट होना चाहिए। जिसके कारण क्या होता है, इक्वल चार्जेस में यहाँ पे रिपल्सन होता है और ये दोनों चार्जेस एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, रिकम्बाइन होते हैं। और रिकम्बाइन होने के कारण आपको यहाँ पे लाइट एनर्जीज के फॉर्म में ये क्या मिलते हैं, फोटॉन्स मिलते हैं। तो ये बात आपको अच्छी तरह से याद रखनी है कि हम यहाँ पे बेसिक सबस्ट्रेट्स का इस्तेमाल किए। The metal anode connection is made at the outer edge of the P layer so as to allow more surface area for the light to escape. मतलब कि हमें यहाँ पे जो पूरे के पूरे हमारे मेटल के कनेक्शन रोड्स हैं ना, उन कनेक्शन रोड को साइड से अटैच करना है, जिसके कारण क्या है कि जहाँ से ये एनर्जी को एमिट होना है वो एनर्जी एमिट होने के लिए ये आपके जो मेटल कनेक्शन है वो उसे रोके नहीं। वरना क्या होगा कि अगर मैं मेटल कनेक्शंस को यहाँ पे और यहाँ पे टच करता हूँ तो एनर्जी यहाँ से एस्केप नहीं हो पाएगी, क्योंकि उसे ये मेटल का ये जो कॉन्टेक्ट है ना वो कॉन्टेक्ट उसे रेजिस्ट करेगा। जिसके कारण मुझे यहाँ पे याद क्या रखना है कि जो कॉन्टेक्ट मैं यहाँ पे टर्मिनल्स के फॉर्म में लेना चाहता हूँ उस कॉन्टेक्ट को मुझे यहाँ पे लेयर के साइड में अटैच करना है, जिसके कारण ये जो पूरा का पूरा एनर्जी का एमिशन है ना वो एमिशन यहाँ पे लेयर के कारण रेजिस्ट ना हो। तो कुछ इस तरह से हमने यहाँ पे कंस्ट्रक्शन में क्या बात की कि ऑर्डिनरी डायोड में सिलिकॉन और जर्मेनियम यूज होते हैं, जो कि हमें यहाँ पे एलईडी में यूज नहीं करने हैं। तो एलईडी में क्या मटेरियल यूज करने हैं, तो हमने तीन अलग-अलग मटेरियल्स के नाम दिए, जो कि असल में क्या है, सेमीकंडक्टर मटेरियल है, जिसके कारण हमने यहाँ पे फोटॉन्स को एमिट करने के लिए एक बेसिक कंडीशन प्रिपेयर कर ली है। बाद में क्या बोला कि किस तरह से सबस्ट्रेट के ऊपर एन लेयर और पी टाइप के लेयर्स को डेवलप किया जाता है और किस तरह से उसमें रिकॉम्बिनेशन होता है। और बाद में हमने देखा कि मैक्सिमम लाइट को एस्केप होने देने के लिए हमें यहाँ पे मेटल कनेक्शंस को साइड में अटैच करना है, ना कि उसे पूरे के पूरे लेयर के ऊपर अटैच करना चाहिए। फिर देखिए कि कंस्ट्रक्शन में वो और कौन सी बातें हैं जो कि हमें यहाँ पे एलईडी के बारे में याद रखनी चाहिए। तो ये है आपका एलईडी का बेस्ट डायग्राम, मतलब कि जो एलईडी हम बाजार से खरीद में खरीद कर लाते हैं उस एलईडी को अगर आप ध्यान से देखते हैं तो वो जो पूरा का पूरा मैकेनिज्म है ना, वो यहाँ पे मैंने इस एलईडी के डायग्राम में आपको दे रखा है। तो मैं पहले इस डायग्राम के बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूँ, जिसके कारण आपको ये पूरा का पूरा एलईडी का कंस्ट्रक्शन समझ में आएगा। देखिए, यहाँ पे एलईडी में ये जो दो अलग-अलग टर्मिनल्स आपको देखने को मिल रहे हैं, जिसमें से एक टर्मिनल को यहाँ पे एनोड बोला गया है और दूसरे टर्मिनल को यहाँ पे कैथोड बोला गया है। तो देखिए, जनरली जब आप इस एलईडी को देखते हैं ना, तो ये जो बाहर का ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है ना, वो स्ट्रक्चर यहाँ पे फाइबर का होता है, लेकिन वो फाइबर कैसा होता है, ट्रांसपेरेंट होता है। ग्लास या तो फाइबर से बनता है जो कि ट्रांसपेरेंट मटेरियल होता है, जिसके कारण यहाँ पे प्रोड्यूस होने वाली लाइट इसे यहाँ से भेद कर इसे बाहर आ सकती है, जिसके कारण ये एलईडी की जो ये इंटरनल प्रोड्यूस होने वाली लाइट रेडिएशन की एफिशिएंसी होती है वो हमें बाहर नजर आती है। लेकिन इस ऊपर के पूरे के पूरे सेक्शन को देखिए, ये डोम्ड सेक्शन है। डोम्ड सेक्शन से मतलब क्या है कि जब आप इसे देखते हैं ना, तो ये पूरा का पूरा ऐसा सिलिंडरिकल सेक्शन है कि जिसके कारण यहाँ से प्रोड्यूस होने वाली जो लाइट है ना, वो लाइट पूरी की पूरी सभी डायरेक्शन में इक्वल प्रपोर्शन में ये क्या हो सकती है, एमिट हो सकती है, जिसके कारण इस पूरे के पूरे शेप को डोम्ड शेप बनाया गया है कि जिसके कारण ये एलईडी की जो पूरी की पूरी लाइट का एमिशन है वो एमिशन सभी डायरेक्शन में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है। फिर देखिए कि यहाँ पे ये जो दोनों कनेक्शन है ना, वो दोनों कनेक्शन में से एक को हमने एनोड बोला है, दूसरे को हमने कैथोड बोला है। तो इसे आपको स्पेसिफाई करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एलईडी सिर्फ और सिर्फ फॉरवर्ड बायस में काम करती है। अगर आपने इसे बाय मिस्टेक रिवर्स बायस में कनेक्ट कर दिया तो ये एलईडी क्या हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी, डिस्ट्रॉय हो जाएगी, वो फिर से काम नहीं कर पाएगी। तो आपको याद ये रखना है कि एलईडी को आपको यहाँ पे एनोड और कैथोड के टर्मिनल को अच्छी तरह से आइडेंटिफाई करके किस तरह से कनेक्ट करना है, फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट करना है। तो देखिए, फॉरवर्ड बायस में जब आप इसे कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे एनोड और कैथोड को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। तो वो आप आइडेंटिफाई किस तरह से करेंगे, देखिए, तो यहाँ पे एलईडी के इस बॉटम को देखिए, तो इस बॉटम में आपके पास यहाँ पे देखिए एक थोड़ा सा फ्लैट सेक्शन देखने को आपको मिल रहा है, और बाकी का ये जो पूरा का पूरा टर्म है ना, वो एग्जैक्टली राउंडेड है। एक थोड़ा सा सेक्शन कैसा है, यहाँ पे फ्लैट है, बाकी का टर्म क्या है, राउंडेड है। तो ये जो आपका फ्लैट सेक्शन है ना, इस फ्लैट सेक्शन के पास जो टर्मिनल यहाँ पे नीचे की ओर है वो टर्मिनल कैसा होगा, कैथोड होगा। तो खुद ब खुद दूसरा टर्मिनल क्या हो जाएगा, एनोड हो जाएगा। तो ये एक प्रोसीजर है कि जिसकी वजह से आप यहाँ पे एनोड और कैथोड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। वो क्या बात मैंने आपको बोली कि ये जो आपका फ्लैट टर्मिनल है ना, ये फ्लैट साइड यहाँ पे कैथोड टर्मिनल को आइडेंटिफाई करवाता है, और ये दूसरी जो राउंड साइड है वो राउंड साइड यहाँ पे कैथोड टर्मिनल को आइडेंटिफाई करने के बाद जो टर्मिनल बचता है उसे ये क्या बोलता है, एनोड बोलता है।
दूसरी एक बात एक्स्ट्रा नॉलेज में ये याद रखिए कि जब आप किसी भी कंपोनेंट्स के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पे ज़्यादातर केसेस में नेगेटिव टर्मिनल को हम किस तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं उसी बात को वहाँ पे जोर लगाकर बताया जाता है। जैसे कि मैंने आगे आपको बोला था कि हमारे पीएन जंक्शन डायोड में जब हम देखते हैं तो एक सिल्वर कलर की रिंग होती है जो कि यहाँ पे नेगेटिव टर्मिनल को क्या करती है, आइडेंटिफाई करती है। मतलब कि पीएन जंक्शन डायोड में भी नेगेटिव टर्मिनल को आइडेंटिफाई किया गया है जो कि एक सिल्वर रिंग से बताया जाता है। जब आप जेनर डायोड को लेते हैं तो जेनर डायोड एक ग्लास एनवेलोप डायोड है जिसमें ब्लैक कलर की रिंग होती है। तो वो ब्लैक कलर की रिंग भी जेनर डायोड में कौन से टर्मिनल को आइडेंटिफाई करती है, नेगेटिव टर्मिनल को आइडेंटिफाई करती है। इस एलईडी में भी देखिए कि आपको यहाँ पे एक फ्लैट पोर्शन देखने को मिलता है जो भी यहाँ पे एक कैथोड टर्मिनल मतलब कि नेगेटिव टर्मिनल को आइडेंटिफाई करती है। तो ज़्यादातर केस में जब आप Semiconductor Devices के बारे में बात करते हैं तो जो यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन दिया जाता है वो आइडेंटिफिकेशन यहाँ पे नेगेटिव टर्मिनल के लिए ही ज़्यादातर केस में प्रोवाइड किया जाता है। तो ये एक प्रोसीजर मैंने आपको बताई कि किस तरह से आप यहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव टर्मिनल को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आप दूसरे अलग वे से भी एनोड और कैथोड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो देखिए, जैसे ही आप यहाँ पे इस स्ट्रक्चर को देखते हैं तो आपको दो सेक्शन देखने को मिलेंगे। एक यहाँ पे एक एनोड का टर्मिनल है जिसके साथ यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप का कंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगा, मतलब कि ये थोड़ा सा ट्रायंगुलर टाइप का थोड़ा सा शेप है। और ये दूसरा टर्मिनल यहाँ पे आपके पास रहेगा जो कि यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा ट्रायंगल का शेप यहाँ पे अपने साथ कंसिस्ट करता है। तो देखिए, आपको इस बड़े से ट्रायंगल को देखना है और जहाँ पे भी ये बड़ा ट्रायंगल आपको देखने को मिलेगा तो ये बड़ा ट्रायंगल अपने साथ एक टर्मिनल को कनेक्ट करता है। तो ये जो बड़ा ट्रायंगल है ना, वो बड़ा ट्रायंगल अपने साथ नेगेटिव टर्मिनल को आइडेंटिफाई करवाता है। मतलब कि जब आप एलईडी के इस केज को देखते हैं और इस केज में दो अलग-अलग कुछ इस टाइप के सेक्शन को देखते हैं और उस सेक्शन में से जो बड़ा ट्रायंगल आपको देखने को मिलता है तो वो बड़े ट्रायंगल के साथ जो टर्मिनल यहाँ पे कनेक्टेड है वो टर्मिनल क्या बनेगा, नेगेटिव बनेगा। तो खुद ब खुद ये जो दूसरा टर्मिनल है वो क्या बन जाएगा, पॉजिटिव बन जाएगा। तो ये है आपके दो अलग-अलग आइडेंटिफिकेशन कि जिसके कारण आप यहाँ पे एलईडी की पोलारिटीज को अच्छी तरह से स्पेसिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको तीन अलग-अलग बात बोली, उनमें से दो बात किसके बारे में थी, एनोड और कैथोड के टर्मिनल को स्पेसिफाई करने के बारे में, क्योंकि एलईडी सिर्फ और सिर्फ फॉरवर्ड बायस में ही काम करती है, जबकि रिवर्स बायस में ये डैमेज हो जाती है। और दूसरी बात मैंने आपको ये बोली कि एलईडी के ऊपर यहाँ पे एक डोम्ड शेप बनाया जाता है, जिसके कारण ये जो प्रोड्यूस होने वाली लाइट है वो सभी डायरेक्शन में इक्वल प्रपोर्शन में क्या हो सकती है, स्प्रेड हो सकती है। और इस लाइट को बाहर आने के लिए इसके अराउंड में जो ये पूरा का पूरा केज बनाया जाता है, वो केज यहाँ पे ट्रांसपेरेंट फाइबर मटेरियल या तो ग्लास मटेरियल से बनाया जाता है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वायर के कनेक्शन से रिफ्लेक्टिव कैविटीज़ है, सेमीकंडक्टर की डाइज है, और एनविल और पोस्ट मतलब कि ये आपके लीड फ्रेम्स है और ये फ्लैट स्पॉट। तो कुछ इस तरह से ये एलईडी के सभी अलग-अलग टर्म्स होते हैं, लेकिन वो टर्म्स आपको याद करने बहुत ही इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देखिए डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको क्या दे रखा है। अब मेटल, मेटल मतलब कि कौन सी मेटल, गोल्ड फिल्म की मेटल। अब metal film is applied to the bottom of the substrate, मतलब कि जो मैंने आपको पहले बोला था कि हमें यहाँ पे एक सबस्ट्रेट इस्तेमाल करना है जिसके ऊपर पी और एन टाइप के लेयर्स को क्या करना है, डेवलप करना है। तो यहाँ पे सबस्ट्रेट के बॉटम में हमें क्या रखना है, गोल्ड की फिल्म को रखना है। क्यों गोल्ड की फिल्म को रखना है? क्योंकि हमें मैक्सिमम रिफ्लेक्शन वहाँ से प्रोड्यूस करवाना है। देखिए अगर मैं यहाँ पे कोई एक लाइट बल्ब को रखता हूँ तो क्या होगा, इनमें से प्रोड्यूस होने वाली लाइट एनर्जी इस डायरेक्शन में जाएगी, इस डायरेक्शन में जाएगी, इस डायरेक्शन में जाएगी और इस डायरेक्शन में जाएगी। मतलब कि चारों डायरेक्शन में ये इक्वल प्रपोर्शन में ये एमिट हो सकती है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे रिफ्लेक्शन के लिए इस गोल्ड मेटल की फिल्म को यहाँ पे रख देता हूँ तो क्या होगा, ये यहाँ से गोल्ड की फिल्म से यहाँ पे नीचे की डायरेक्शन में आने वाले रेडिएशन क्या हो जाएंगे, रिफ्लेक्ट हो जाएंगे और वो वापस ऊपर की डायरेक्शन में चले जाएंगे। तो जैसे कि हम जानते हैं कि यहाँ पे पी टाइप के लेयर और एन टाइप के लेयर को एक स्पेसिफिक सबस्ट्रेट के ऊपर क्या किया गया है, डेवलप किया गया है। तो अगर मैं सबस्ट्रेट के सरफेस के ऊपर मैं गोल्ड की फिल्म को रख देता हूँ तो क्या होगा, सबस्ट्रेट की ओर जाने वाले ये जो सभी के सभी रेडिएशन है वो रेडिएशन सबस्ट्रेट से क्या हो जाएंगे, वो यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। और रिफ्लेक्ट होने के कारण हमें अपनी साइड में, मतलब कि जिस साइड में हमें लाइट के रेडिएशन को एमिट करवाना है उस साइड में वो सभी रेडिएशन एक ही डायरेक्शन में, या फिर जो एक साइड में हमें रेडिएशंस को ले जाना है उस साइड में ये क्या हो जाएंगे, एमिट होने लगेंगे। तो इसके कारण हमने यहाँ पे बैक साइड में रिफ्लेक्टिंग मटेरियल के फॉर्म में मेटल की फिल्म को यूज़ किया है, जो कि मेटल किसकी होनी चाहिए, गोल्ड की होनी चाहिए।
To the surface of the device and also to provide a cathode connection. और दूसरी बात कि ये जो आपका मेटल है ना, वो क्या है, गोल्ड है। तो गोल्ड अच्छे से अच्छा कंडक्टिंग मटेरियल है, जिसके कारण जब आपने सबस्ट्रेट के नज़दीक कौन सा लेयर डेवलप किया था, आगे की डिस्क्रिप्शन को याद किए करिए। मैंने बोला था कि सबस्ट्रेट के ऊपर डायरेक्टली कौन सा लेयर इस्तेमाल होता है, एन टाइप का। फिर इसके ऊपर कौन सा मटेरियल होता है, पी टाइप का। तो हमने यहाँ पे जो ये मेटल की फिल्म इस्तेमाल करने की बात की है, वो डायरेक्टली कौन के, किसके नियर में है, एन टाइप मटेरियल के नियर में है, जिसके कारण वो गोल्ड फिल्म असल में एन टाइप लेयर के लिए कनेक्शन टर्मिनल का भी काम करेगी। तो यहाँ पे ये जो आपका मेटल का गोल्ड फिल्म है ना, वो गोल्ड फिल्म यहाँ पे आपको दो अलग-अलग टर्म्स को कम, कंप्लीट करके देता है। एक तो ये कैथोड को कनेक्शन प्रोवाइड करता है, दूसरा कि ये अपनी रिफ्लेक्टिंग प्रॉपर्टी से भी हमें हेल्प करता है। तो कुछ इस तरह से ये एक एक्स्ट्रा बात है जो आपको कंस्ट्रक्शन में याद रखनी है कि किस तरह से हमें यहाँ पे गोल्ड फिल्म हेल्प करती है। फिर देखिए, LEDs are manufactured with domed lenses, मतलब कि यहाँ पे ये जो लेंस है ना, वो कैसा होना चाहिए, डोम्ड शेप में होना चाहिए, कि जिसके कारण यहाँ पे ये जो आपकी सभी लाइट है ना, वो लाइट रीएब्जॉर्ब नहीं होती है और अच्छी तरह से ये क्या हो जाती है, एमिट हो जाती है। फिर देखिए, LEDs made from gallium arsenide emit invisible infrared light. LEDs constructed of GaAsP tend to emit red और येलो लाइट। देखिए यहाँ पे दो अलग-अलग बातें होती है कि GA और AS मतलब कि गैलियम आर्सेनाइड, जब आप इस सेमीकंडक्टर मटेरियल से एलईडी को बनाते हैं तो ऐसी एलईडी कौन सी लाइट आपको यहाँ पे देती है, इनविजिबल इंफ्रारेड लाइट आपको यहाँ पे एमिट करके देती है। तो कई ऐसी एलईडीज भी होती है जो यहाँ पे इंफ्रारेड लाइट को एमिट करके देती है। अगर आपने ऐसी एलईडी को नहीं देखा है तो मैं आपको एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। जो आपका टीवी का या फिर सीडी का या फिर डीवीडी का जो रिमोट होता है ना, उस रिमोट में आगे आपको एक एलईडी देखने को मिलती है। वो एलईडी असल में कैसी होती है, इनविजिबल लाइट को एमिट करने वाली एलईडी होती है, मतलब कि वो इंफ्रारेड लाइट को क्या करती है, एमिट करती है। वहां पे जब आप उस रिमोट में से किसी स्विच को टच करते हैं, टैप करते हैं, तो वो जो एलईडी है ना, वो अपने अंदर से इंफ्रारेड रेडिएशन को क्या करती है, एमिट करती है, और वो इंफ्रारेड रेडिएशन आपके डीवीडी की ओर जाते हैं या फिर टीवी की ओर जाते हैं और उसे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, जिसके कारण आपकी चैनल चेंज होती है या फिर वॉल्यूम राइज अप होता है। अगर आप उस एलईडी को ब्लिंक होता हुआ देखना चाहते हैं तो आप एक काम कीजिए, अपने रिमोट को लीजिए और इस रिमोट को अपने मोबाइल के कैमरा के सामने रखिए, मतलब कि मोबाइल में अपना कैमरा ऑन कीजिए और रिमोट को उस लाइट को, मतलब कि उस एलईडी को आप अपने मोबाइल के कैमरा के सामने रखिए और रिमोट में से किसी एक स्विच को टैप कीजिए। तो जब आप अपने कैमरा में से देखते हैं तो कैमरा में जब आप उस एलईडी को देखते हैं तो स्विच टैप होने के वक्त उस कैमरा में आपको देखने को मिलेगा कि लाइट जो है ना, वो एलईडी की लाइट वो आपको ब्लिंक होती हुई नजर आएगी। मतलब कि ये जो हमारा मोबाइल का कैमरा होता है ना, वो असल में आईआर रेडिएशंस को देखने के लिए सेंसिबल होता है, लेकिन हमारी आईज जो है ना, आंखें, वो आंखें इंफ्रारेड रेडिएशन को देखने के लिए सेंसिबल नहीं होती है, जिसके कारण आप यहाँ पे मोबाइल के कैमरा से उस रिमोट में इस्तेमाल होने वाली एलईडी को ब्लिंक होते हुए देख सकते हैं, लेकिन डायरेक्टली अपनी आईज से उस एलईडी को ब्लिंक होते हुए नहीं देख सकते हैं। तो ये प्रूफ है कि वो रिमोट में इस्तेमाल होने वाली एलईडी ही है, लेकिन वो गैलियम आर्सेनाइड मटेरियल से बनी हुई है, जिसके कारण वो कौन से रेडिएशन को एमिट करती है, इनविजिबल इंफ्रारेड रेडिएशन को एमिट करती है। फिर देखिए, LEDs constructed of GaAsP, gallium arsenide phosphide. तो कुछ इस टाइप के सेमीकंडक्टर मटेरियल से अगर आपकी एलईडी बनी हुई है तो वो यहाँ पे रेड या तो येलो कलर को क्या करती है, एमिट करती है। मतलब कि अगर आपके पास रेड और येलो कलर की एलईडी है तो इसका मतलब ये है कि वो यहाँ पे गैलियम आर्सेनाइड फॉस्फाइड जैसे मटेरियल से बनी हुई है। बाद में देखिए, अगर आपकी एलईडी गैलियम फॉस्फाइड मटेरियल से बनी हुई है तो वो भी रेड और ग्रीन कलर की लाइट को क्या कर सकती है, एमिट कर सकती है। फिर देखिए, LEDs can be manufactured to produce light of virtually any colour. मतलब कि अलग-अलग कलर की एलईडीज़ को अगर आप बनाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे अलग-अलग मटेरियल को इस्तेमाल करना पड़ता है, और जैसे ही आप यहाँ पे अलग-अलग मटेरियल्स को इस्तेमाल करते हैं तो इसके कारण आपको यहाँ पे अलग-अलग कलर के एमिशन में एलईडीज़ मिल जाती है। सो आई होप कि यहाँ पे आपको कंस्ट्रक्शन और प्रिंसिपल के बारे में ये पूरा का पूरा वीडियो लेक्चर समझ में आ गया होगा। दूसरे वीडियो लेक्चर में देखिए इस एलईडी के वर्किंग एडवांटेजेस और एप्लीकेशंस के बारे में। Till then take care, bye bye and thank you so much for watching my video.